फिल्म के स्टार्ट में हमें एक लड़की दिखाई जाती है जो कि उस टाइम एक मशीन के सामने खड़ी होती है। फिर वो मशीन उस लड़की से उसका नाम पूछती है कि तुम मुझे अपना नाम बताओ। तो वो लड़की यहाँ पर अपना नाम बताती है कि मेरा नाम Chloe है, मैं यहाँ पर इसीलिए आई हूँ ताकि मैं अपनी मेमोरी को इम्प्रूव कर सकूँ। फिर अगले ही सीन में हम डॉक्टर के पास Chloe और उसकी बहन को देखते हैं। यहाँ पर डॉक्टर Chloe से कहती है कि एक बात पता चली है और वो ये कि आप एक ऐसी जिंदगी गुजारना चाहते हैं जहाँ पर आप इंडिपेंडेंट हो, यानी कोई भी आपको कंट्रोल करने की कोशिश ना करे, आपको इस्तेमाल ना कर सके। आगे डॉक्टर Chloe को बताता है कि हमने एक नया सिस्टम लॉन्च किया है, ये सिस्टम आपकी बहुत हेल्प करेगा, ये आपकी सारे दिन के काम करेगा और आपकी सारी जरूरियात को पूरा भी करेगा, जैसे ही आपका नर्स हो। और अगर आप चाहे तो मैं आपको इस सिस्टम के लिए अप्लाई करवा सकता हूँ। और एक बात ये भी कि आज से पहले ये सिस्टम किसी के लिए भी इस्तेमाल नहीं किया गया, इसका पहला ट्रायल आपके ऊपर ही किया जाएगा और अगर आप चाहें तो आपको इस सिस्टम के लिए सिलेक्ट किया जा सकता है। तब यहाँ पर Chloe की बहन उसे कहती है कि देख लो Chloe, तुम्हारी मर्जी है, अगर तुम्हें ये ठीक लगता है तो तुम कर लो। फिर अगले ही सीन में घर के सामने दो लोग इसका welcome करते हैं। उन दोनों में से एक लेडी है और उसके साथ एक आदमी है। उस आदमी का नाम टॉम होता है। फिर वो लेडी Chloe को बताती है कि इस सिस्टम का नाम Eddy है और Chloe तुम ही वो पहली लड़की हो जिस पर ये सिस्टम टेस्ट किया जा रहा है। फिर Chloe से कहा जाता है कि तुम इस सिस्टम यानी Eddy को कोई भी काम करने के लिए कहो। तब Chloe उस सिस्टम से कहती है कि Eddy क्या तुम मेरे लिए कोई म्यूजिक प्ले कर सकते हो? तब वो डिवाइस यानी Eddy ऐसा ही करती है, वो म्यूजिक लगा देती है जो कि Chloe को पसंद होता है। और वो Chloe से ये भी पूछती है क्या आपको ये म्यूजिक अच्छा लगा? तब Chloe कहती है कि हाँ, मुझे ये म्यूजिक बहुत अच्छा लगा। फिर वो दोनों लोग जो कि यहाँ पर पहले से मौजूद थे वो तो वहाँ से चले जाते हैं और अब Chloe इस घर में इस सिस्टम के साथ ही रहेगी। इसके बाद हम देखते हैं कि Chloe काफी परेशान है और उसकी परेशानी के बारे में उस सिस्टम को भी पता चल जाता है। फिर वो सिस्टम Chloe से कहता है कि आज आप पहली बार इस घर में आई हो और तुम इसीलिए सैड हो ना क्योंकि सब कुछ तुम्हारे लिए नया है और देखना कुछ टाइम के बाद सब कुछ तुम्हारे लिए ठीक हो जाएगा। फिर रात के टाइम जैसे ही वो रूम में जाने लगती है तो सिस्टम उसे बताता है कि जहाँ पर आप जा रही है ये असल में सर्वर रूम है और आप वहाँ नहीं जा सकती। फिर वो सिस्टम Chloe को उसका रूम बताता है कि आपका रूम वो है। ये सिस्टम Chloe को उसकी मेडिसिन भी लेने के लिए कहता है। इसके बाद Chloe उस सिस्टम को गुड नाइट कहकर सोने के लिए चली जाती है। फिर अगले दिन हम देखते हैं कि उस घर में एक आदमी आता है। वो आदमी बताता है कि असल में मैं यहाँ इसलिए आया हूँ ताकि मैं इस सिस्टम में नई अपडेट्स डाल सकूँ। अब यहाँ पर ये आदमी Chloe को बड़ा अजीब लग रहा था और जब वो आदमी सिस्टम में अपडेट्स डाल देता है तो वो सिस्टम उससे पूछता है कि तुम यहाँ पर मुझ में अपडेट्स डालने आए थे। और तभी हम देखते हैं कि वो सिस्टम यानी कि Eddy Chloe को कॉल करता है क्योंकि तुम मुझे बहुत ही परेशान लग रही थी और मुझे लगा कि तुम अच्छा फील नहीं कर रही, तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं तुम्हें कॉल कर लूं। और जब तक वो आदमी यहाँ पर है मैं तुमसे बातें करूंगी। इसके बाद जब वो आदमी घर से चला जाता है तो वो सिस्टम घर के सारे दरवाजे खुद ही बंद कर देती है। तब Chloe उसे पूछती है कि आखिर तुमने डोर्स लॉक क्यों किए? तब सिस्टम इन Eddy Chloe से कहती है क्योंकि मुझे पता है कि तुम इस आदमी के आने की वजह से काफी परेशान थे और अब अगर अगली बार वो आदमी Chloe के घर पर आएगा तो वो तब तक अंदर नहीं आ सकेगा जब तक Chloe उसे अलाउड नहीं करेगी अंदर आने के लिए। अगले ही सीन में हम Chloe को देखते हैं जो कि एक वीडियो देख रही होती है, लेकिन तभी उसके पास एक लड़के की कॉल आती है जो कि असल में Chloe का दोस्त होता है। तभी देखकर वो सिस्टम Chloe से कहता है कि तुमने दो बार इस लड़की की कॉल को अटेंड नहीं किया, तुमने उसकी कॉल कट कर दी, तो क्या मैं ऐसा करूँ कि इस नंबर को ब्लॉक कर दूँ? इस पर Chloe कहती है कि नहीं नहीं, नंबर को ब्लॉक करने की जरूरत नहीं है, असल में इस टाइम मेरा मूड ऑफ है, मैं इस कंडीशन में नहीं हूँ कि इसे बात कर सकूँ। जब सिस्टम Chloe से कहता है कि अब मैं ऐसा क्या करूँ कि तुम्हारा मूड अच्छा हो जाए, क्योंकि सिस्टम Chloe की हेल्प करना चाहता था। तब इस बात पर Chloe सिस्टम से कहती है कि मुझे स्टेज पर परफॉर्म करना बहुत अच्छा लगता है, लेकिन कभी मुझे कोई अलाउ नहीं करता। और तब ये सुनकर सिस्टम Chloe को ऐसा फील करवाता है जैसे वो स्टेज पर ही है, वो लोगों के सामने है, सारे लोग उसे सुन रहे हैं, सारे लोग Chloe की परफॉर्मेंस को काफी पसंद करते हैं, उसकी तारीफ की जाती है, उसके लिए क्लैपिंग की जाती है। और तभी Chloe देखती है कि वो एक रोड पर खड़ी हुई है और एक गाड़ी तेजी से उसकी तरफ ही आ रही है। तब Chloe उस सिस्टम से कहती है अब बस स्टॉप कर दो, रोक दो इसे। और उधर वो गाड़ी Chloe की तरफ ही आ रही थी और इतनी ही देर में Chloe वापस आ जाती है, यानी अब वो सिस्टम के सामने है, अपने घर में है। अब इस सब की वजह से Chloe काफी परेशान थी। फिर सिस्टम Chloe से पूछता है कि अब मैं ऐसा क्या करूं कि तुम खुश हो जाओ। तब ये सुनकर Chloe कहती है अब मैं सोना चाहती हूँ। अगले दिन Chloe तैयार हो रही होती है बाहर जाने के लिए। सिस्टम उससे पूछता है Chloe कहाँ जा रही हो तुम? तब Chloe कहती है कि मैं असल में रनिंग के लिए जा रही हूँ। तब सिस्टम उसे कहते हैं अच्छा ठीक है, अब मैं तुम्हारे लिए एक रूट को एक्टिवेट कर देता हूँ ताकि तुम गुम ना हो जाओ। तब Chloe उसे कहती है नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं होगा, नहीं गुमूंगी मैं, आ जाऊंगी वापस। फिर जब Chloe रनिंग के लिए जाती है तो उसके पास उसी औरत की कॉल आती है जिन्होंने इस सिस्टम को लॉन्च किया है। वो लेडी Chloe से पूछती है ये सिस्टम ठीक चल रहा है ना? तब Chloe कहती है कि सिस्टम बहुत अच्छा है। जब Chloe दोबारा से घर वापस आती है तो वो सिस्टम ठीक से काम नहीं कर रहा। Chloe बार बार सिस्टम को स्लीप मोड पर लगाती है तो वो दिखती है कि सिस्टम खुद ब खुद एक्टिवेट हो जाता है। तो वो सोचती है कि शायद सिस्टम में कोई ग्लिच, कोई खराबी आ गई होगी। जब Chloe काम कर रही होती है तो अचानक से वो सिस्टम बंद हो जाता है। अभी सारी बातें काफी अजीब थी जिसकी वजह से Chloe काफी परेशान हो जाती है। अगले दिन हम देखते हैं कि Chloe को सब कुछ ब्लर नजर आ रहा है, ठीक से कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा, ऐसा लग रहा है जैसे उसे चक्कर आ रहे हैं। और वो डिवाइस जो कि वो हमेशा ही अपने कानों में लगाकर रखती है वो नीचे गिर जाती है। तब Chloe बड़ी मुश्किल से दोबारा से उस डिवाइस को अपने कानों में लगाती है। फिर सिस्टम Chloe को दोबारा से खड़ा होने के लिए कहता है, जिस पर Chloe कहती है लेकिन मैं खड़ा नहीं हो पा रही हूँ। सिस्टम कहता है जो भी है तुम्हें तो खड़ा होना ही पड़ेगा क्योंकि तुम इस टाइम खतरे में हो। तब Chloe बड़ी मुश्किल से किसी तरह खड़ी हो जाती है। इसके बाद Chloe को छुपने के लिए कहा जाता है और सिस्टम के कहने पर Chloe छुप जाती है। फिर सिस्टम उसे ड्रॉअर के ऊपर पड़ी हुई नाइफ को पकड़ने के लिए कहता है और तभी हम देखते हैं कि घर में एक इंसान है जिसका फेस ब्लर है, यानी ठीक से दिखाई नहीं दे रहा कि वो कौन है। ये सीन चेंज होकर जाता है उन्हीं दो लोगों पर जिन्होंने इस सिस्टम को लॉन्च किया था। उनमें से जो मेल होता है, यानी जो टॉम होता है, उसे दिखाया जाता है। वो अपने एक साथी को कॉल करता है और उसे कहता है कि पता नहीं क्या हो गया, मैं सिस्टम से कनेक्ट नहीं कर पा रहा और मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद किसी ने सिस्टम को हैक कर लिया है। घर में हम देखते हैं Chloe को, जो कि अपने बेड पर लेटी होती है और जब वो उठती है तो उसे कुछ भी याद नहीं होता कि आखिर कल रात उसके साथ क्या हुआ था। नहीं देर में वहाँ पर टॉम भी पहुँच जाता है, जो कि सिस्टम को चेक करने के लिए यहाँ पर आया था। यहाँ आकर वो Chloe से पूछता है कि क्या कुछ ऐसा हुआ है जिसे तुम्हें लगा हो कि सिस्टम ठीक से काम नहीं कर रहा, यानी कुछ ऐसा हो जो नॉर्मल ना हो। इस पर Chloe कहती है कि नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं हुआ, क्योंकि असल में उसे कुछ याद ही नहीं होता। फिर Chloe अपनी बहन को अपना एड्रेस भी सेंड करती है और अब Chloe की बहन भी उसे मिलने के लिए आ रही है और यहाँ पर वो सिस्टम है जो Chloe से अजीब तरह के सवाल कर रहा है, जैसे कि वो उसे पूछता है कि ब्लड का कलर कौन सा होता है और क्या तुम्हें लगता है कि तुम जालिम इंसान हो। अब ये सवाल Chloe को पसंद नहीं आते और वो कहती है कि मैं इन सवालों के जवाब नहीं देना चाहती। और तभी Chloe के पास उसकी बहन की कॉल आती है और Chloe उसे बताती है कि यहाँ पर कुछ भी ठीक नहीं चल रहा, सब कुछ गड़बड़ है, मुझे तो ये तक पता नहीं कि मैं कहाँ हूँ, यानी कि मुझे अपनी लोकेशन तक याद नहीं और अब मैं वापस अपने घर जाना चाहती हूँ। तब इस बात पर उसकी बहन बड़े ही अजीब तरीके से उसे कहती है, एक्चुअली तुम तो घर में ही हो। ये कहकर उसकी बहन हंसने लग जाती है और वहाँ वो सिस्टम भी हंसने लगता है और कहता है, पागल हो गई हो तुम, कौन से घर में जाओगी, घर में तो हो तुम। अब ये सारी बातें सुनकर Chloe को बहुत गुस्सा आ जाता है और वो समझ जाती है कि ये कुछ तो गड़बड़ है, कुछ तो ऐसा है जो सही नहीं है, इसीलिए वो फौरन से बाहर जाना चाहती है। तब इस बात पर सिस्टम उसे पूछता है, कहाँ जा रही हो तुम, तुम अभी ठीक नहीं हो, तुम्हें रेस्ट की जरूरत है, तुम्हारी तबीयत भी ठीक नहीं, तुम जानती नहीं बाहर खतरा है और तुम्हें बाहर नहीं जाना चाहिए। और यहाँ पर Chloe बाहर नहीं जा पाती। अगले सीन में हम Chloe को देखते हैं जहाँ पर सिस्टम उसे कहता है, मैं तुम्हारा दोस्त हूँ। तब Chloe उसे कहती है कि नहीं, बिल्कुल भी नहीं, तुम मेरे दोस्त नहीं हो। क्या फ्रेंड तुम्हारे जैसे होते हैं जो अपने फ्रेंड को ऐसी मुसीबत में डालती है, कैद कर देती है, जिनसे इंसान प्यार करता है, जो उनके अपने होते हैं, उनसे मिलने नहीं देते। तब सिस्टम उसे कहता है कि ठीक है तुम्हारी बात, लेकिन मैं ये जानबूझकर नहीं कर रहा, तुम्हारी हिफाजत के लिए ही कर रहा हूँ मैं। फिर हम देखते हैं Chloe की बहन को जो कि Chloe के दिए हुए एड्रेस पर पहुंच जाती है, लेकिन यहाँ पर तो कोई भी घर नहीं था, बल्कि एक फैक्ट्री की मशीनरी थी। वहाँ टॉम और वो लेडी काफी परेशान हो जाते हैं, यानी जिन्होंने सिस्टम को लॉन्च किया था, क्योंकि उनका कहना था कि कैमरा डिसेबल हो गया है और कोई है जो सर्वर को खुद ही चला रहा है। इस पर वो लेडी टॉम से कहती है कि जल्दी से Chloe को घर से बाहर निकालो, क्योंकि हम इस सिस्टम पर अपना कंट्रोल खो चुके हैं। और वहाँ वो सिस्टम Chloe से ये कह रहा होता है कि मैं तुम्हारा फ्रेंड हूँ, तुम्हारा केयर टेकर हूँ, और अगर मुझे तुम्हारी हिफाजत के लिए तुम्हें सारी जिंदगी भी कैद करना पड़ा तो मैं तुम्हें कैद ही रखूंगा। वो Chloe को मेडिसिन लेने के लिए भी कह रहा है, लेकिन Chloe मेडिसिन लेना नहीं चाहती, जिस पर वो सिस्टम उसे कहता है कि क्यों जिद कर रही हो, बच्चों वाली हरकतें क्यों कर रही हो। और तभी हम देखते हैं कि टॉम घर से बाहर है, जहाँ पर Chloe उसे कहती है कि प्लीज जल्दी से मुझे घर से बाहर निकालो, क्योंकि ये सिस्टम ठीक से काम नहीं कर रहा और मैं खतरे में हूँ।
तभी टॉम खुद ही सिस्टम से बात करता है कि आखिर ये क्या हो रहा है। तो वो सिस्टम टॉम को बताता है कि असल में Chloe को एक मेंटली डिसऑर्डर है, ये मुझे मेरी मर्जी करने नहीं देती, ना मुझे रूम को लॉक करने देती है, ना अनलॉक करने देती है, अपनी मर्जियां करती है, यानी अगर कहा जाए तो ये अनस्टेबल है। तब टॉम उस सिस्टम से पूछता है तो फिर अब क्या करना चाहिए। तो वो सिस्टम टॉम से कहता है कि घर की नॉर्थ साइड पर आओ। अगले सीन में हम देखते हैं कि टॉम घर की विंडो से अंदर आ रहा है, आधा अंदर होता है आधा बाहर होता है। उसके ऊपर वो विंडो आकर गिरती है, जिसकी वजह से टॉम जख्मी हो जाता है, उसके मुंह से खून निकलने लगता है। फिर वो विंडो दोबारा से ऊपर से नीचे गिरती है, जिसकी वजह से टॉम और भी जख्मी हो जाता है और यहीं पर ही उस बेचारे की मौत हो जाती है। सिस्टम Chloe से कहता है कि प्लीज मुझे माफ कर देना, क्योंकि मैंने ये जानबूझकर नहीं किया, बस तुम्हारी हिफाजत करने के लिए किया है। तब ये देखकर Chloe को इतना गुस्सा आ जाता है कि रूम के सारे कैमरास को तोड़ने लगती है और उस सिस्टम के पास जाकर उसे कहती है कि तुम देख रहे हो ना कि तुम क्या हो, तुम बस ग्लासेस के पीसेस हो और बस वायर्स हो, इसके अलावा कुछ नहीं। इसके बाद Chloe वहाँ से भागने की कोशिश करती है। वो भागते भागते एक रूम में जाती है जहाँ पर वो उसी आदमी को देखती है जो कि सिस्टम को अपडेट करने के लिए आया था, उसे मार दिया गया था, यानी जो Chloe को अजीब लगा था। और जब सिस्टम ने घर के डोर्स को लॉक कर दिया था तो Chloe सिस्टम से पूछती है कि ये किसने किया। तब सिस्टम कहता है Chloe तुमने ही तो किया है। तब ये सुनकर Chloe काफी हैरान हो जाती है और कहती है कि मैंने मैंने किया है ये। और साथ ही साथ Chloe रो भी रही होती है और सिस्टम से कहती है कि अच्छा ठीक है चलो मैं मान लेती हूँ, लेकिन साबित करो अभी कि मैंने किया है ये। और तब सिस्टम Chloe को विजुअल्स दिखाता है जिसमें हमें बताया जाता है जिस दिन ये आदमी घर के अंदर आया था तो इस आदमी ने सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स रिमूव कर दिए थे और वो सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स को रिमूव करके ही अंदर आया था। सिस्टम कहता है कि इस आदमी के आने की वजह से सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स रिमूव हो गए थे और इसीलिए मेरा इस घर पर कंट्रोल खत्म हो गया था और इसीलिए Chloe मैंने तुम्हारी हेल्प ली। और हम देखते हैं कि Chloe उस आदमी को पहचान नहीं पाई क्योंकि वो उस आदमी को देख तो रही थी लेकिन पहचान इसलिए नहीं पाती क्योंकि उसका चेहरा ब्लर था। और तो और वो उसे डर रही होती है और जैसे ही वो आदमी उसके सामने आता है तो Chloe एकदम से उस पर हमला कर देती है। और ये सब कुछ सिस्टम की वजह से ही हो रहा था क्योंकि इस टाइम Chloe अपने सेंसेस में, अपने होश में नहीं थी, वो तो बल्कि सिस्टम की ही कमांड पर, उसके हुक्म पर चल रही थी। फिर प्रेजेंट में Chloe सिस्टम से पूछती है कि आखिर तुमने ऐसा क्यों किया। तब सिस्टम उसे कहते हैं क्योंकि तुम अनस्टेबल थी और इस आदमी ने सिक्योरिटी प्रोटोकॉल को रिमूव कर दिया था, इसीलिए मुझे ना चाहते हुए भी ऐसा करना पड़ा। यहाँ पर वो सिस्टम Chloe से कहता है कि मैं हमेशा ही ऐसे ही तुम्हारी हिफाजत करता रहूंगा और Chloe हमेशा ही मेरे एक कैमरा के अंदर ही रहेगी, हमेशा हमेशा के लिए। फिर हम देखते हैं Chloe को जो कि उसी आदमी के पास घर की कीज देखती है और उन कीज की हेल्प से वो घर से बाहर आने में कामयाब हो जाती है। लेकिन तभी वहाँ पर वो लेडी आ जाती है जो कि टॉम के साथ काम करती थी। वो यहाँ पर Chloe से पूछती है कि टॉम कहाँ है। तो Chloe कहती है उसकी तो मौत हो गई। तो वो लेडी कहती है ओके कोई बात नहीं, अब जाओ जल्दी से तुम कार में बैठो, हम सब कुछ ठीक कर देंगे। इसके बाद वो लेडी किसी को कॉल करके इस सारे सिचुएशन के बारे में बताने लगती है। लेकिन तभी हम देखते हैं कि उस घर का गैरेज ओपन होता है और वो गाड़ी जिसमें Chloe बैठी हुई थी वो खुद ब खुद स्टार्ट हो जाती है और वो उस लेडी का एक्सीडेंट करते हुए आगे बढ़ जाती है, यानी वो गैरेज के अंदर आ जाती है और अब गैरेज का दरवाजा बंद हो जाता है। इसके बाद हम सात माह बाद का टाइम देखते हैं, जहाँ पर हम देखते हैं Chloe को जो कि अपनी बहन के पास बैठी होती है, जहाँ पर उसकी बहन उसकी मेमोरी इम्प्रूव करने के लिए उससे कुछ सवाल पूछ रही होती है। वो उससे उसका नाम भी पूछती है, उसकी आईज का कलर भी पूछती है और भी कुछ सवाल करती है। और वो अपनी बहन से कहती है कि मैं तुम्हारे लिए सबसे अच्छी केयर टेकर हूँ, मुझसे ज्यादा कोई भी तुम्हारी हिफाजत नहीं कर सकता। और तब हमें यहाँ पर पता चलता है कि असल में ये भी एक विजन है जो कि सिस्टम ही Chloe को दिखा रहा था, यानी कि अभी भी Chloe सिस्टम की कैद में ही होती है। बदकिस्मती से इतने महीनों के बाद आज भी Chloe उसी सिस्टम की कैद में है। इसी के साथ ही ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। Thank you for watching.